आज हम बनाएँगे फ्रेंड्स ये chocolate truffle केक जिसको बनाना बहुत ही आसान है और घर के ही मेथड से हम इसको बनाने वाले हैं। तो Hello friend's, मैं हूँ प्रीति साहू, आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel cook with Preeti Sahu में। आज cook with Preeti Sahu में बनाने वाले हैं chocolate truffle केक, जिसको बहुत ही अच्छे तरीके, बहुत ही आसान विधि से मैंने बताया है। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो पूरा देखने के बाद आपको पसंद आता है तो आप इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके और आप सबसे पहले उनको वॉच कर सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि हमने इसको किस तरीके से बनाया है। तो chocolate truffle केक बनाने के लिए मैंने चॉकलेट स्पंज बना लिया है और इसके लिए, इसकी आइसिंग के लिए हम सबसे पहले truffle बनाएँगे। तो यहाँ पे मैंने 100 ग्राम चॉकलेट लिया है, उसको बारीक कट कर लिया है और यहाँ पे मैंने 100 ग्राम व्हिप क्रीम ली है। आप व्हिप क्रीम की जगह अमूल की फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं और इनको बिल्कुल मीडियम लो फ्लेम, मीडियम पर नहीं, सॉरी, सो स्लो फ्लेम पर हमें इसको तीन से तीस से चालीस सेकंड के लिए इसको गर्म करना है। और यदि इसमें थोड़े थोड़े आप देख रहे हैं दाने रह जाते हैं तो आप थोड़ा सा और गर्म कर सकते हैं इसको। और यदि ये ज़्यादा गाढ़ा आपको लग रहा है कि ज़्यादा गाढ़ा हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध मिला के इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं। तो इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे साइड से। और अब हम यहाँ पे इसमें मैंने एक चम्मच शक्कर में तीन चम्मच पानी डाल के इसको घोल लिया है। और यहाँ पे मैंने अपना स्पंज निकाला हुआ है, आप देख सकते हैं दोनों चाकू की सहायता से साइड के किनारे अपने आप ही अलग हो जाती है, लेकिन हल्का सा चाकू लगा देने से आसानी से ये निकल जाता है। इस तरीके से ये मेरा चॉकलेट स्पंज तैयार है और उसको मैंने बटर पेपर निकाल के इसको हमने कट करेंगे। आप देख सकते हैं कितना ये स्पंजी बन के तैयार हुआ है। आप चाहते हैं तो फिर मैं इसकी आप मुझे कमेंट्स करके बताइए तो मैं इसकी भी recipe आपके साथ तो शेयर करने के कर दूंगी। वैसे मैंने अभी वनीला स्पंज की शेयर की हुई है, आप उसको वॉच कर सकते हैं, लेकिन आप चॉकलेट की भी मैंने अभी वीडियो पे नहीं है तो मैं उसको भी अपलोड कर दूंगी। फ्रेंड्स आप कमेंट्स कीजिए मुझे तो मैं ज़रूर इसको अपलोड कर दूंगी। तो ये आप देख सकते हैं कि मैंने इसके तीन भाग कर लिए हैं और ये मैंने जो ठंडा होने के बाद आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इस तरीके से हो जाती है, थिक हो जाता है इस तरीके से। और इसको हम एक दो बार अच्छे से चला लेंगे और इसको मैंने थोड़ा सा इसमें भी मैंने डाल लिया, इससे कलर चेंज हो जाएगा उसमें और फ्लेवर भी आ जाएगा। तो इस तरीके से हम इसको पूरा स्पंज को कट करने के बाद तीन भागों में मैंने कट किया हुआ है और पूरा अच्छे से इसको हम मोस्ट कर देंगे अच्छे से। और इसके बाद हम गनाश यहाँ पे truffle को डाल देंगे और चारों तरफ इस तरीके से फैला देंगे। और यदि आपको फैलाने में थोड़ी भी प्रॉब्लम हो रही है फ्रेंड्स तो आप गर्म पानी में इस अपने स्पैचुला को डिप करके इसके बाद आप ये काम कर सकते हैं। तो दूसरी भी मैं रख दूंगी एयर लेयर रखने के बाद फिर उसके ऊपर भी फिर हम इस तरीके से मॉइस्ट करेंगे और हम इस तरीके से truffle फैला देंगे चारों की तरफ और इस तरीके से फैला के इसको स्पैचुला से हम अच्छे से इसको कवर कर देंगे। यदि कहीं पे भी आपको प्रॉब्लम होती है फ्रेंड्स तो आप इसको गर्म पानी में डिप करके और इसको आप चलाएंगे तो बहुत ईजिली चल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी व्हिप क्रीम ली है और उसमें मैंने अपने इस जो बचे हुआ truffle था उसको इसमें मिक्स कर लिया है और इसकी मैं जो साइड के जो किनारे हैं फ्रेंड्स, उसको मैं यहाँ से इससे कवर कर रही हूँ, जिससे फिनिशिंग भी अच्छी आएगी और इससे जो व्हिप क्रीम है उसे टेस्ट भी बढ़ जाता है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे इसको कर दिया है और इस पूरी फिनिशिंग दे दी है। यदि आप चाहते हैं, आप व्हिप क्रीम का यूज़ नहीं करना चाहते हैं फ्रेंड्स, तो इसको आप एक दो मिनट के लिए फ्रीजर में रख दीजिए, तो ये भी इसकी कंसिस्टेंसी भी इसी तरीके से हो जाएगी और आपको ईजिली हो जाएगा फिर काम करने में। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसको व्हिप क्रीम में मिला के इसके बाद फिर मैंने इस पर स्प्रेड किया हुआ है। तो अब इसको रख देंगे हम ठंडा होने के लिए फ्रिज में। और अब हम जो बचा हुआ हमारा truffle था उसी में मैंने थोड़ा सा दूध और मिलाया है और उसको थोड़ा सा गर्म किया है, जिससे कि हमारा गनाश तैयार करना है अब हमें। तो यहाँ पे गनाश करने के लिए जो हमने अभी truffle बनाया था उसी में ही मैंने आधे कप दूध डाल दिया है और उसको गर्म कर लिया है। आप देख सकते हैं मैंने उंगली से आपको दिखाया था, बस इतना हमें गर्म करना है। इसके बाद हम इसमें आधी चम्मच बटर डाल देंगे और इसको भी गर्म कर लेंगे। तो इसमें मेल्ट हो गया है बटर, तो हमारा गनाश बिल्कुल तैयार है फ्रेंड्स, और इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। हमें गर्म गनाश का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना फ्रेंड्स, इसको रूम टेम्परेचर पे आने देंगे। और ये भी हमारा फ्रिज में हमारा जो cake रखा था वो भी हमने निकाल लिया है। कम से कम दो घंटे के लिए हमें इस cake को ठंडा होने के लिए फ्रिज में रखना है। गर्म cake पर भी आप इसको यूज़ ना करें और ना ही गर्म गनाश का यूज़ करें। देख रहे हैं आप ठंडा होने के बाद भी इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। गनाश की कंसिस्टेंसी हमको इसी तरीके से रखनी है। अब हमने जो cake रखा हुआ है इसको हम दो स्पैचुला से आराम से उठा के और इसको हम साइड से यहाँ पे रख लेंगे। और यदि आपसे इस तरीके से नहीं हो रहा है तो फ्रेंड्स आप अपने बोर्ड पर ही ये काम कर सकते हैं। और उसमें भी हमारा इतना यदि आप देख रहे हैं, यदि इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपको चारों तरफ से बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं फैलेगा। मैंने आपको ये दिखा दिया है दोनों ही तरीके, इस तरीके से इसको आप स्प्रेड कर दीजिए और चम्मच की सहायता से। अब मैं यहाँ पे आप देख रहे हैं पूरा इतना नीचे से नहीं गिराना है हमको, बहुत कम कम अब यहाँ से हम डालेंगे और स्पून की हेल्प से डालेंगे फ्रेंड्स, थोड़ा थोड़ा करके। तो और स्पेचुला से हम इसको फिनिशिंग दे देंगे। तो इससे हमारा गनाश भी वेस्ट नहीं होता है। बहुत ज़्यादा यदि हम गनाश डाल देते हैं तो हमारा चारों साइड से नीचे गिर जाता है और बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाता है। तो आप स्पून से आप इसको धीरे धीरे डालिए और स्पेचुला से आप इसको कवर करते जाइए, तो आपका गनाश बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, बिल्कुल वेस्ट नहीं होगा। और उसको उठा के मैं इसको वापस से बोर्ड पर रख रही हूँ फ्रेंड्स। यदि आप इस तरीके से नहीं उठाना चाहते हैं तो आप बोर्ड पर भी ये काम कर सकते हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं कि मेरी प्लेट में गनाश बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा नहीं फैला है और ना ही मैंने फैलने दिया है, क्योंकि मैं स्पून से गनाश को डाल रही थी और स्पैचुला से इसको क्लीन क्लीन करती जा रही थी। तो इससे मेरा गनाश भी पूरा अच्छे से कवर हो गया और हमारा वेस्ट भी नहीं हुआ है।
तो इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं फ्रेंड्स और इसको आप स्पेचुला को गर्म पानी में डिप करके या टिश्यू पेपर को डिप करके, पर ये सब काम आपको chocolate truffle केक में गर्म पानी से ही आपको ये सब काम करना है तो बहुत ही काम इजी हो जाता है और क्लीन भी बहुत अच्छे से होता है। तो फिनिशिंग भी बहुत अच्छे से आती है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने गर्म पानी में डिप करती जा रही हूँ और इनको बिल्कुल फिनिशिंग देती जा रही हूँ फ्रेंड्स इस तरीके से। तो आप भी इस तरीके से आप छोटी छोटी बातों को याद रख, रखेंगे, ध्यान में रख के यदि काम करेंगे तो आपका भी काम बहुत अच्छे से होगा और ये cake घर पर ही बहुत अच्छे से बन के तैयार होगा। तो अब मैंने व्हिप क्रीम ली हुई है फ्रेंड्स और उसमें मैंने जो गनाश थोड़ा सा बचा हुआ था तो इसको मैंने फ्रिज में रख दिया था तो और अच्छे से गाढ़ा हो गया है और इसको मैंने मिलाया है अब व्हिप क्रीम में और इसको भी मैंने इसको चला रही हूँ एक मिनट के लिए, इसको मैं व्हिप कर रही हूँ और इसके बाद इस तरीके से मैंने इसको व्हिप कर लिया है फ्रेंड्स। इसके बाद मैं इसको अपनी एक नोज़ल ले रही हूँ, आपको मैं दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। ये वाली नोज़ल ली है मैंने, इसकी जगह आप स्टार नोज़ल भी ले सकते हैं, आप अपनी चॉइस की भी कोई सी भी नोज़ल ले सकते हैं। पाइपिंग बैग में मैंने क्रीम को डाल लिया है और मैंने यहाँ पे अपनी डिज़ाइन नीचे बॉर्डर को बना रही हूँ। अभी इस तरीके से ये बॉर्डर बन रही है, पहले उसको प्रेस कर रही हूँ और हटा रही हूँ इस तरीके से। और यहाँ पे थोड़े थोड़े से क्रॉस देके मैं यहाँ पे बॉर्डर बना रही हूँ फ्रेंड्स। आप अपनी चॉइस से डिज़ाइन बना सकते हैं। मैं यहाँ पे इस तरीके की डिज़ाइन बना रही हूँ। अब चाहें तो बिना डिज़ाइन का भी आप ये cake बना सकते हैं और आपकी इच्छा है तो आप इस तरीके से भी इसको बना सकते हैं। आप इसको प्लान भी इसी तरह बिना डिज़ाइन का बना के ऊपर से स्प्रिंकल वगैरह डाल के भी आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं। चॉइस आपकी फ्रेंड्स। इस तरीके से मैंने बीच में एक दवाई का ढक्कन था उसको रखा और इसमें मैंने इस तरीके से फ्लावर्स बना दिए और मैंने थोड़े से वाइट वाले स्प्रिंकल रख रही हूँ जिससे बहुत ही सुंदर सा लुक आएगा। तो इस तरीके से मैंने इस cake को पूरा किया है फ्रेंड्स। यदि आपको पसंद आया आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कीजिएगा और इस cake को, इस वीडियोस को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली मेम्बर्स एवं फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। और आपको यदि थोड़ी भी पसंद आती है मेरी रेसिपीज़ तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये cake कैसा लगा। आप देख सकते हैं कटिंग के बाद कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। और ये cake मैंने अपने बेटे के बर्थडे पार्टी के लिए बनाया था। तो आप देख रहे हैं कि मेरे बच्चे की ये बर्थडे पार्टी है और उसने ये मेरा बना, हाथ से बना हुआ cake काटा। तो जो बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है जब हम अपने बच्चों के लिए या हम अपनी एनिवर्सरी में cake बनाते हैं और बहुत सभी को बहुत पसंद आता है तो बहुत ही अच्छा लगता है। सभी बच्चों ने ये पार्टी बहुत ही अच्छे से एंजॉय की, आप देख रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye friends, thank you.